दो अक्टूबर 1879 में गुजरात के पूरबंदर शहर में पैदा हुए महत्मा गांधी जिने सारी दुनिया बापू के नाम से याद करती है वो भारतिय सवतंतरता आंदोलन के पुरमुख राजनेतिक नेता थे जिन्होंने सत्याग्रे के माध्यम से अत्याचार के खिलाफ अहिंसावादी दिशा अपनाई यंग इंडिया में प्रकाशित दा कलेक्टिड वर्क्स ओफ महत्मा गांधी वॉलिम 25 में गांधी जी पेगंबर मुहम्मद के बारे में लिखते हैं अब मुझे पहले से ज्यादा विश्वास हो गया है कि इसलाम के फैलने में तलवार की शक्ती ना थी बलकि ये इसलाम के पेगंबर का अतियंत सादा जीवन बिना किसी स्वार्थ के प्रतिग्या पालन और निडरता थी उनका अपने मित्रों और अनुयाईयों से ब्यार और इश्वर में विश्वास था ये तलवार की शक्ती नहीं थी बलकि ये सब वो खूबियां थी जिन से उनकी सारी रुकावटें दूर हो गई और उन्होंने सारी समस्याओं पर विजय प्राप्त कर ली